मेडम, थोड़ा जल्दी करिए ना? सबको जल्दी है मेडम हलो, नमस्कार, क्या मेरी बात विक्रम जी से हो रही है? जी नहीं, मैं उनके पत्नी बोल रहे हूं, सुनीता सुनीता जी, नमस्कार, मैं एनबीभी बैंक से राजी शर्मा बात कर रहा हूं आपकी जानकाली के लिए बताना चाहूंगा कि सुरक्षा करनों की वज़े से आपके पती विक्रम जी का ATM काड ब्लॉक कर दिया गया है अरे, ऐसे कैसे ब्लॉक कर दिया आप ने? देखिए जिसा कि मैंने आपको बताया था कि इस रक्षा करनों की वजये से है और अगर आप इसे अन ब्लॉक करा ना चाहती है तो इस कॉल के मार्दियम से अप उसे ब्लॉक करा सकती है, क्या आप करवाना चाहेंगी? हाँ जल्दी करिए पुष्टि के लिए धन्यवाद सबसे पहले आपको अपने ATM कार्ट में 16 अंकों का एक नंबर होगा वो मुझे बताना होगा गार्ट नंबर? जी आप ATM कार्ट को अपने हाथ में लीजिए उसमें सामने की तरफ 16 अंकों का एक नंबर होगा वो आपको हमें बताना है हां लिखिये जी बताइए 6-0 4-3 इसके साथ साथ आपको इसी नंबर के नीचे एक एक एक्सपारी डेट होगी 8-26 इसके साथ साथ आप कार्ड को अगर पर्टेंगे इसमें एक CVV नंबर लिखा होगा वो भी आप आने अकस करें सुनिता जी आपके मुबाइल में चार उनकों का एक OTP आया होगा लिखिये 6-7-2-2 मुबारक हो सुनिता जी आपका ATM कार्ड अनब्लॉक हो गया है और अब ये पूरी तरह से एक्टिवेट है अरे आपने कहा तब कार्ड एक्टिवेट होगा मेरे पती के काउंट से सक्तर अजार उपे कैसे कट गए मुबारक हो मैडम जी आपके साथ स्कैम होगया स्कैम आपके साथ साथ सबस्कैन होगया पेमें जाही है ऑप मैं पती के लाज के लिए होस्पिटलाई हो और अगर उनके लाज के पैसे जाहन नहीं हुए तो तो उनकी चांड चली जाएगी रूपono हम्हारे पास सिर्फ सत्तर आजार रूपया इनके इलाज मे कितना ख़च उब मैं नहीं जानती हूं मैं इससो को इंति जाम कैसे करूँ कि मैं ये भी नहीं जानती हूं मैं बस इतना जानती हूं कि ये पैसे मेरी नी कहमाई के है मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ प्लीज पैसे वापस कर दीजिया तेनेश तेनेश मैं एक मिनिट होड़ करियेगा और सिर्फ एक मैं आज यार वो रो रही है यार मुझे लगता मुसीबत मैं पैसे वापस मांग रही है अपने कर देते ना पागल होग एका पैसे वापस करने के सोच रही है तू बाइस कैम का धन्दा ही है यहाँ पैसे आते हैं जाते नहीं समझा पोन काट दे आप पैसे वा क्या करेंगे मैं नहीं जानती लेकर मेरे पती क्लिए पैसे बहुत कीमती है हलो वो आप कौन से बोल रहे हैं City Hospital Hello? Hello? अगल हो गया क्या? असवाएगा हम जब को अरे यार उसके पती को कुछ हो गया तो तो हो गया तो क्या? जादा भावनाव में मत भै यह नहीं परेशानियां दूर करने नहीं शौर कहना तुझाए समा सेवा कर यहां मत बैठ स्कैम है भाई यह स्कैम का धन्द है सही का तुमने पैसो के लालेश में मैं तो भूली गया कि मेरा भी एक परिवार है मुसिबत तो किसी भी परिवार के साथ आ सकती है तो जादा रहे तुब अपनी गलती ठीक करने कर्द में अए सुन सुन्या यह आपका बिल पे हो गया है यह लीजे श्लिप और यह पैसे किसने किससे Nebenis एए लुप किसा थाइब was